परिवहन विभाग कुल्लू डिपो को 440 वोल्ट का झटका लगा है। कुल्लू डिपो के वाशिंग में इलेक्ट्रिक चार्जिंग पॉइंट बंद होने के बावजूद भी परिवहन विभाग को पिछले तीन माह का 10 लाख से अधिक बिल थमा दिया गया है। बिजली विभाग से परिवहन विभाग को संतुष्ट जवाब न मिलने के चलते परिवहन विभाग ने इस मामले को कोर्ट में ले जाने की बात कही है।
कोरोना काल में देश प्रदेश के विभिन्न विभागों में भारी नुकसान हुआ है, जिससे निजी व सरकारी क्षेत्रों के साथ आम जनता को आर्थिक नुकसान हुआ। ऐसे में कुल्लू जिला में परिवहन विभाग के कुल्लू डिपो को 440 वोल्ट बिजली का झटका लगा है। कुल्लू डिपो के वाशिंग इलेक्ट्रिक चार्जिंग पॉइंट बंद होने के बावजूद भी पिछले तीन माह में 10 लाख से अधिक का बिल भुगतान करना पड़ा। ऐसे में परिवहन विभाग ने बिजली विभाग से बिल को लेकर लिखित में जवाब मांगा है, लेकिन बिजली विभाग से परिवहन विभाग को संतोषजनक जवाब नहीं मिला है, जिससे परिवहन विभाग ने इस मामले में कोर्ट जाने का निर्णय लिया। कुल्लू के आरएम डी के नारंग ने बताया कि 23 मार्च को लॉकडाउन के बाद इलेक्ट्रिक बसों की आवाजाही बंद हो गई थी, जिसके बाद इलेक्ट्रिक बस चार्जिंग स्टेशन भी बंद था, लेकिन उसके बाद डेढ़ माह का बिल छह लाख उन्नीस हजार रुपये आया है। उन्होंने कहा कि चार्जिंग स्टेशन बंद होने के बाद अगले माह फिर एक माह का चार लाख बिजली का बिल दिया गया। उन्होंने कहा कि बिजली विभाग की तरफ से एक नोटिस भेजकर बिल जमा करवाने का आग्रह किया गया था, जिसके बाद दोनों बिल 10 लाख रुपए बनते हैं। उन्होंने कहा कि इतना ज्यादा बिजली विभाग ने बिल क्यों दिया है, इसको लेकर लिखित में जवाब मांगा गया है, लेकिन अभी तक बिजली विभाग का संतोषजनक जवाब नहीं मिला है। उन्होंने कहा कि इसको लेकर परिवहन विभाग कोर्ट का दरवाजा खटखटाएगा। सिटी चैनल के लिए कुल्लू से Dalip Thakur की रिपोर्ट।